नमस्कार दोस्तो एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने चैनल तारगेट एजुकेशन क्लासेज पर दोस्तो आज बहुती महतोपुन टोपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है लिंग दोस्तो हिंदी की कोई भी कमपिटिशन हो कोई भी एकजाम हो वह है लिंग वचन के बिना अधूरिय यानि सभी एकजाम में चाहिए वह गोर्मेंट एकजाम हो तो उसमें लिंग या वचन के परसन अवस से पूछे जाते हैं तो दोस्तो आज हम लिंग का बारी की से यानि ग लिंग का अर्थ है चिन या निशान यानि पैचान कि हम वस्तों की पैचान सब्दों की पैचान किस प्रकार करें तो लिंग का साब्दिक अर्थ है चिन या निशान परिवासा है संग्या सब्दों के जिस रूप से उसके पुरुष जाती या इस्त्री जाती होने का पता चल करता है उसे क्या कहते हैं दोस्तो हिंदी में लिग दो परकार के होते हैं एक पूलिंग दूसरा इस्थ्रिलिंग दोस्तो आप पैचान करने की कि सब्ड किस परकार के हist रिंग का तरिक देखेंक लिए दोस्तों मैंने कुछ सब्द लिखें जैसे सरकार मोहन, हीमाले, सोनाकसी, मेज, बस, गाय, आदी तो मैंने की पैचान किस प्रकार करें कि ये सब्द स्त्रीलिंग है या पूलिंग है तो मित्रों सब्द के पहले या बाद में विशेशन का प्रयोग करके देखते हैं या फिर किरिया के आदार पर जांच करते हैं कि सब्द पूलिंग है या स्ट्रिलिंग है जैसे पहला सब्द सरकार तो यहां पर मैंने लगाया है विशेशन के रूम में अच्छी सरकार है सरकार है अगर इसकी जगह यह लिखते हैं अच्छा सरकार है तो दोस्तों वाकिय नहीं बनता सरकार कैसी होती है अच्छी होती है तो जहां पर अच्छी आ जाता है वहां पर तो होता है स्ट्रिलिंग और जहां पर अच्छा आ जाता है वहां पर क्या होता है पूलिंग इसी प्रकार मोहन इसकूल जा रहा है तो यह तो नाम से इस प्रस्ट है हम सब जानती कि मोहन पूलिंग है पर तो इसकी पैचान कर रहे हैं कि मोहन इसकूल जा रहा है तो इसकी जगह जार रही है तो नहीं लगा सकते मोहन इसकूल जा रहा है इसी प्रकार अगला उदारनाई हिमा हिमाले उचा है तो उचा की जगह उची लिग दे तो वाक्य अच्छा नहीं होगा हिमाले उचा है वाक्य कितना अच्छा कितना व्याकरण की दरस्टी से अच्छा है तो हिमाले क्या होता है उच्छा और उच्छा सब्दा गया है इसका मतलब यहां पर क्या हो गया हिमाले प तो चलती इसका मतलब सोनाकसी है, इस्त्रीलिंग है, इसी प्रकार अगला उदारण है, वह मेज अच्छी है, तो अच्छी के जगह अच्छा लगा दे तो मेज अच्छा है, यह वाक्य सुध नहीं है, वह मेज अच्छी है, इसका मतलब अच्छी लगा है, विशेशन के रू तो pulling तो अगर रई की जगह रहा लगा दे बस आ रहा या बस जा रहा है तो वाकिय इस सुभ नहीं होगा बस आ रही है कितना सुंदर और कितना अच्छा वाकिये बनेगा तो इस वाकिय के अनुसार बस क्या हो गया स्ट्रिलिंग हो दोस्तो ये थोड़ा सा ट्रिक है इस्त्रिलिंग और पुलिंग पैचान करने की तो दोस्तो आज हम पढ़ेंगे पुलिंग पार्ट एक में पढ़ेंगे पुलिंग तो पुलिंग के बारे में देखते हैं ऐसे सब्द जिन से पुरुष जाती का बोध होता है यानि ऐसे सब्द जिन से पुरुष जाती का बोध होता है उसे पुलिंग कहते हैं जैसे राजा, राम, मोहन, गोडा, हाती, सिंग, बकरा, लड़का, उनका, चाता, खाता, मोर, मुर्गा, इत्यादी ये सब्द सारी क्या है? पुलिंग है अब इनको याद किस प्रकार से रिखेंगे? यतने सब्दों को तो याद नहीं रखा जा सकता तो इसके लिए कुछ ट्रिक्स है जैसे सभी परवतों के नाम, सभी परवतों के नाम पुलिंग होते है ये सारे के सारे परवतों के नाम क्या होंगे पुलिंग होगे किसी भी परवत का नाम आ जाए वो तो क्या होगा पुलिंग होगा उसी परकार दीनों के नाम पुलिंग होते हैं सोंवार से लेके रविवार तक चाहे मंगलवार बुद्वार गुरुवार शुकुरुवार सनि पुलिंग होते हैं फरवरी मार्च अप्रेल जून अगस्त स्टमबर अक्टूबर नुवंबर दिसंबर यह सारे के सारे क्या होते हैं पुलिंग होते हैं पर दोस्तों यहां पर बस थोड़ा सा यह याद करना कि जनवरी मई और जुलाई जनवरी मई जुलाई यह सब यह मैन के नाम पुलिंग होते हैं हिंदी महिने में जैसे चेप्तर बैसाग जेस्ट आसाड सावन ये सारे के सारे महिने क्या होंगे पुलिंग होगे हिंदी महिनों के नाम पुलिंग होगे दोस्तो बस हिंदी महिनों का नाम याद कर लीजिए जेस्ट आसाड बैसाग सावन याद हो जाएंगे याद रह जाएंगे सिर्फ और सिर्फ हिंदी महीनों के नाम याद करने इसके बाद में दोस्तो है समय के नाम पुलिंग होते हैं जैसे शान, पल, सेकेंड, मिनिट, गंटा, दिन, वर्स, यूग ये सारे के सारे क्या होंगे समय के नाम है वो पुलिंग होते हैं दोस्तों ये विसेस याद रखना है समय के नाम पुलिंग तो होते हैं परन्तु कुछ अपवाद सवरूप ही होते हैं जो स्ट्रिलिंग होते हैं और वो कौन कौन से सब्द है रात, दोपेर, शाम, संध्या, सांज ये दोस्तों पांच नाम है आपको अपवाद सवरूप समय के नाम पुलिंग है परन्तों ये अपवाद सवरूप रात, दोपेर, शाम, संध्या, सांज ये स्त्रिलिंग होते हैं दोस्तों इनको ध्यान रखना है याद कर लेना है अगला है दातों के नाम पुलिंग होते हैं कोई भी दातों दातों के नाम पुलिंग होते हैं जैसे लोहा, पितल, तांबा, सोना, सेसा, एलुमिन, प्लेटेनियम, उरेनियम, जस्ता, टीन ये सारे के सारे क्या होते हैं पुलिंग होते हैं दोस्तो ये प्रिक्षा में कई बार पूछा भी जा चुका है कि चांदी स्ट्रिलिंग है पुलिंग तो दोस्तो ये अपवाद है दातो के नाम में चांदी स्ट्रिलिंग शब्द है दोस्तो हम दातों के नाम को रट लेते हैं तो चांदी दातों के नाम में आता है और हम तुरंत उसे पुलिंग कर देते हैं परन्तु याद रखना दोस्तों चांदी सब्द वह स्ट्रिलिंग है पुलिंग नहीं होगा इसी प्रकार आगे चलते हैं दोस्तों देशों के नाम जैसे भारत, चीन, इरान, थाइलेंड, रूस, जापान, अमरीका, फ्रांस, लंदन, दिलीब, जैपूर, मोरिसियस, मलेसिया, नेपाल, इत्यादी, जितने भी देश सारे के सारे पुलिंग होगे, इसी प्रकार सागरों है, मासागरों के नाम भी पुलिंग होगे, जितने भ मित्र बंदू इस चैनल पर नहे हैं, वे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन दबा दे, जिससे नए वीडियो का नोटिफेकेशन आपको मिल सकते हैं, दोस्तों आगे बढ़ते हैं वीडियो की और, घरों के नाम पुलिंग होते हैं, जितने भी गरों के नाम पुलिंग होते हैं, जैसे पानी, पानी, तेल, पैंट्रोल, घी, सरबत, दही, दूद, काड़ा, जलजीरा, ये कौनचे सब्द हैं, पुलिंग होते हैं, दोस्तों अपवाद सवरूप, अपवाद सवरूप, दरवे के नाम में, चाय, कोफी, लसी, चाच, इसकंजी, स्या पुलिंग होते हैं, दोस्तों इसमें दही कई बार पूचा जा चुका है, दही सब्द कौन सा है, दही सब्द कौन सा है, तो दोस्तों याद रखना है, दरवे के नाम में, सारे के सारे लगबग पुलिंग होते हैं, पानी, तेल, पैंट्रोल, घी, सरबत, ये सारे के सारे दही एक्जाम में पूछा जा चुका है और इसके साथ में पूछा जा चुका है लसी और शाही ये सब्द कौन सा है तो दोस्तो लसी और शाही स्ट्रिलिंग सब्द है दर्वे के नाम में कुछ अपवाद है चाय कोफी लसी चाच सिकंजी शाही और सराप ये सारे के सारे क्य अपवाद दर्वे के नाम में पुलिंग है और ये अपवाद है दोस्तों ऐसा याद करने की ट्रिक है जैसे कि दही सब्द है पुलिंग और उससे बनने वाली जितनी भी चीज है दही दही से बनने वाली लसी और सिकंजी तो होगी न वो सारे के सारे क्या होंगे लसी और सिकंजी छाच लसी और छाच ये क्या होंगे अपवाद होंगे दही सब्द के अपवाद होंगे अगला है पेडो के नाम पुलिंग होते हैं जितने भी पेडो के नाम है केला, पपिता, सिसम, सोगान, बरगद, पीपल, नीम, आम, अमरूद, देवदार, अनार, कटल, असोग जितने भी पेडों के नाम है वो पुलिंग होंगे दोस्तो इसमें ध्यान रखना पेडों के नाम में भी एक अपवाद है इमली जो बार-बार प्रिक्षा में पूछा जा चुका है इमली सब्द इस्त्रिलिंग है दोस्तो इमली सब्द इस्त्रिलिंग है अनाजों के नाम पुलिंग होते हैं जितने भी अनाज हैं अनाजों के नाम क्या होते हैं पुलिंग होते हैं जैसे गेहों जो बाजरा चना चावल मटर उडद दोस्तो अनाजों के नाम में भी अपवाद है मकई जोवार अरहर मूंग ये इस्त्रीलिंग होते हैं क्या होते हैं इस्त्रीलिंग होते हैं इनको भी थोड़ा सा ध्यान रखना कि मकई जोवार हरर और मूंग ये क्या होते है त्रिलिंग होते हैं रतनों के नाम पुलिंग होते हैं रतन है वो क्या होते हैं पुलिंग होते हैं जैसे हीरा मोती पन्ना मानिके मुंगा पुखराज नीलम लाल आदी दोस्तों रतनों के नाम में भी सिपी मनी रती लाडली ये पवाद होते हैं दोस्तों मनी और सिपी तो प वाद होते हैं ये स्ट्रिलिंग होते हैं इसके बाद में दोस्तों समुए वाद सक संगया पुलिंग होते हैं जो समुए का बोध कराते हैं वो सब्द क्या होते हैं पुलिंग होते हैं जैसे मंडल समाज दल समुए सबा वर्ग पंचायती इत्यादी दोस्तों ये क्या होते है पुलिंग होते हैं इसके बार में दोस्तों सरीर के अंगों के नाम पुलिंग होते हैं सरीर के अंगों होते हैं वो पुलिंग होते हैं जैसे हाथ, पैर, गला, अंगुठा, कान, सीर, मुह, गुटना, हिर्दे, दात, मस्तक, इत्यादी दोस्तों क्या होते हैं, पुलिंग होते हैं, दोस्तों सरीर के नाम में अपवाद ज्यादा हैं, उनको थोड़ा सा याद रखना है, ट्रिक के मादन से याद कर लेना, जैसे आख, जीब, नाक, अंगुलियां, कौनी, कलाई, हड़ी, ठोड़ी, खाल, कांक, ये क्या हैं, इस् परन्तु कुछ एक नाम ऐसे हैं, जो इस्त्रिलिंग होते हैं, आख, परिक्षा में पूछा भी जा चुका है, कौनी, परिक्षा में पूछा जा चुका है, और कलाई, ये दो-तिन सब्द ऐसे हैं, जैसे आख, नाक, कौनी, कलाई, ये परिक्षा में बार-बार पूछा ज पुलिंग होते हैं इसके बाद में दीप के नाम भी पुलिंग होते हैं जैसे जल विवाग, विद्यूत विवाग, इत्यादी ये क्या है पुलिंग है इसके बाद में फूलों के नाम पुलिंग फूलों के नाम भी क्या होते हैं पुलिंग होते हैं जैसे गुलाव, कलम, कमल, मोतिया, गेंदा, इत्यादी दान दोस्तों ध्यान रखना दान, खाना, वाला जैसे सब्द पर खतम होने वाले शब्द पुलिंग होते हैं एक तो दान एक खाना एक वाला सब्द पर खतम होने वाले शब्द यानि अंतिम शब्द दान खाना और वाला हो वह सब्द कौन से होते हैं पुलिंग होते हैं जैसे खान दान पीक दान दवा खाना जेल खाना दूद वाला दुकान वाला पान वाला इत्यादी सब्द कौन से पुलिंग होते हैं अगला प्राणी वाचक संग्या पुरुस जाती का बोध कराते हैं यानि प्राणी वाचक संग्या सब्द उसमें पुरुस जाती का बोध कराने वाले सब्द कोन से होंगे पुलिंग होगे जैसे लड़का, बैल, कुता, हाती, सेर, बकरा, गोडा, खजूर आम तर्बूज खजूर इत्यादी तो दोस्तो फलो के नाम में लीची एक ऐसा है जो इस्ट्रिलिंग है बाकि सारे के सारे फलो के नाम पुलिंग होते हैं दोस्तो अब आगे विशेज ज्यान देने योगे हैं कि जब पुलिंग को इस्त्रिलिंग बनाया जाता है कुछ सब्द ऐसे होते हैं जो पुलिंग होते हैं उनको इस्त्रिलिंग बनाया जाता है तो कभी-कभी मादा सब्द लगा दिया जाता है कभी-कभी क्या होता है मादा सब्द लगा दिया जाता है जैसे खर्गोस खर्गोस क्या है पुलिंग है तो इसका स्ट्रिलिंग करते समय क्या लगाना पड़ेगा मादा खर्गोस इसी प्रकार मच्छर मादा मच्छर जिराफ मादा जिराफ खटमल मादा खटमल मगरमच मादा मागरमाच इसी परकार आगे है दोस्तों और भी जैसे कोयल कोयल पुलिंग शब्द है तो इसका स्ट्रिलिंग बनाते समय मादा कोयल बनाना पड़ेगा और अगर मादा मादा कोयल लिखा हुआ है तो हमें क्या लिखना पड़ेगा नर कोयल इसी प्रकार चील का मादा चील, मकडी का मादा मकडी, बेड का मादा बेड, मक्खी, मादा मक्खी, गिलेरी, मादा गिलेरी, भालू, मादा बालू, बेडिया, मादा बेडिया, तोता, मादा तोता, मेना, मादा मेना, इसी प्रकार कच्छवा, मादा कच्छवा, उल्लू और मादा मादा उलू दोस्तों जो पुलिंग सब्द होते हैं उनमें मादा जोड़ करके उनका इस्त्रिलिंग बनाया जाता है दोस्तों अब कुछ ऐसे सब्द हैं ऐसे सब्द जो पुलिंग और इस्त्रिलिंग दोनों रूपों में परियोग के जाते हैं वो सब्द कौन कौन से होते हैं जैसे देखते हैं रास्ट पती, उपरास्ट पती, पदान मंत्री, मुख्य मंत्री, वकील, पत्रकार, परबंदक, गर्वनर, शबापती, फ्रोफेशर, शेकेटरी, लेक्टरर, पारसद, सचीव, मेमान, सिसू दोस्तो ये इत्यादी ऐसे सब्द हैं जो स्ट्रिलिंग और पूलिंग दोनों में ही काम में ले जाते हैं यानि इनका स्ट्रिलिंग और पूलिंग दोनों में समान रूप से काम में ले जाते हैं जैसे उदान आपको वाक्य में परियोग करके बता रहे हैं जैसे भारत के रास्टर पती स्रीमा नरेंदर मोदी है तो रास्टर पती किसके साथ परियोग हो गया पुलिंग के साथ इसी प्रकार दूसरा उदारन है भारत की रास्टर पती स्रीमती पर्तिबा देवी सिंग पा जाता है इसी प्रकार अगला उदारान है श्री कांत के पिताजी रास्टपती के सेकेटरी है तो यहाँ पे सेकेटरी शब्द है वो भी स्ट्रिलिंग और फुलिंग दोनों के वें समान रूप से प्रियोग किया जाता है श्रीमती आयूसी देवी डॉक्टर है यहाँ पर डॉक्टर सब्द समान रूप से क्यों कि यहाँ पर शिरीमती आयूसी देवी के जगह किसी पुरुस का नाम लिख दे तो भी डॉक्टर सब्द डॉक्टर ही रहेगा इसी परकार मेरा मितर गजानंद कॉलेज में लेक्चरर है तो यहाँ पर मेरा मितर गजानंद क कि जगे किसी महिला का नाम लिख दे तो भी लेक्षर सब तो आएगा ही इसी प्रकार अगला अगला उदारन है एम एफ हुसेन परसिद चित्रकार है तो यहाँ पर चित्रकार सब्द इस्ट्रिलिंग और पूलिंग दोनों के लिए समान रूप से कामी लिया जाता है दोस्तो अब आगे थोड़ी सी ट्रिक को और देख लेते हैं कि अच्छा और अच्छी जहाँ पर अच्छा का प्रियोग होता है वाके सुद्ध होता है अच्छा बनता है तो वह वाके में जो सब्द है वो पूलिंग होगे और अच्छी का सब्द लगा दिया जाएगा तो व खिलोना अच्छा है तो अच्छा सब्द लिका है तो मतलब खिलोना पुलिंग होगा वे साड़ी अच्छी है तो यहां पे अच्छी विशेशन का प्रियोग हुआ है तो साड़ी क्या हो गया इस्त्रिलिंग हो गया इसी प्रकार मेरा और मेरी सब्द लगा कर देखते हैं यह किताब मेरी है तो मेरी सब्द लिकाए तो किताब हो गया इस त्रिलिंग यह सुन्दर घर मेरा है तो घर क्या हो गया पुलिंग दोस्तो इस प्रकार हम सब्दों की पैचान कर सकते हैं दोस्तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर लिखे और वीडियो को लाइक ओर जाता से जादा से जादा सेर करें धन्यवाद दोस्तों